बहुत बहुत सभागत आप सभी का इस कमाल धमाल लाइव स्ट्रीम के अंदर कम्प्लीट फ्लमिंगो को वन शॉट के अंदर हम यहाँ पर आज कवर करने वाल है तोटल आठ चेप्टर है अपने फ्लमिंगो के और वन पेज नोट्स में आपको अल्रेडी प्रवाइड किया तो उसके साब से मागे बढ़ेंगे और एकदम कंसाइज वे में चीजों को लेते हुए चलेंगे आपके जो भी डाउट्स हो गिला शिक्वा दुख दर्द उसको बता सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में उसको हम लेते हुए आगे बढ़ेंगे तो सबसे पहला अपने पास दी लास्ट लेसन तो दा लास्ट लेसन को लिखा है अलफॉन्स और आउडिट नामके एक फ्रेंच नॉबलिस्ट ने और यह बहुत कमाल के शॉर्ट स्टोरी जाता है पुरुशन आर्मी के द्वारा और पुरुशन आर्मी को इस टाइम पर बिस्मार्क नाम के कमांडर लीड कर रहे थे इस स्टोरी के अंदर फ्रेंच के दो डिस्ट्रिक्ट एल्सस और लॉरिन वो अब पुरुशा के हाथ में आ चुके थे तो यह इसका एक बैगर अगर हम की पॉइंट को देखे तो यहाँ पर पुरुशा कंट्रोल ले लेता है अलसस और लॉरिन के ऊपर अब वहाँ पर और आते हैं कि भाई साब आपको सिर्फ और सिर्फ जर्मन ही पढ़ानी है अपने इन दो डिस्ट्रिक्स के स्कूल के अंदर तो फ्रेंच टीचर अब को जरूत नहीं थी और उनको अब छोड़ना पड़ेगा जो इसकूल है वह फ्रेंच जो कि मिस्टर एमेल का एक स्टूडेंट रहता है वह उसको रियलाइज होता है कि यार भाई साबास तो लास्ट फ्रेंच लेसन है तो फ्रेंच को बहुत ज़दा रिग्रेट होता ग्यार क्यों मैंने पहले सीच को नहीं पड़े और क्यों मैंने पहले स्को स्य्रियसली नहीं ली सबकूर और वह उसको इग्दम यहार अपसी आइब जागरब्स को भी तो अपनी ब्रॉजिक और सबसे ई स्ब्सक्राइब स्कूल के लिए फ्रेंस देन कोशन करते हैं कि क्या एनिमल्स को भी जर्मन यहां पर पढ़ाई जाएगी क्या क्या यह जो कबूतर बैठ है इनको भी जर्मन में कू करवाई जाएगा क्या तो इस चीज से फ्रांस बहुत ज्यादा महाँ पर गुस्सा भी होता है एम हमल फिलास्ट में लेसन को एंड करते हैं ब्लेक बोर्ड की तरफ मुड़ते हैं और लिख देते हैं चुपचा विवा ला फ्रांस इसका मतलब होता है लॉंग लिव फ्रांस फ्रांस हमर रहे और इस तरह से वो अपने लव को एक्सप्रेस करते हैं फॉर दे और तीसरा हम पर बताएगा है इंपॉर्टेंस फ्रीडम की जो स्वतंतरता है उसकी वैल्यू आदमी को जब ही पता लगती है जब उसके ऊपर खोई गुलामी का बोज डाल दे हैना या फिर कोई इसको गुलाम मना ले तो यह इसकी थीम है देन केरेक्टर स्केच के अंदर करतीर चिंटू की एक आगा कुमगी tea वचलामी की जाना गे ऑता यगी है और यहाई पहुंशन प्रेंजर के दो क्योंट का रेकशन की लात है best रीग सब्सक्राइब ने गया के जनी दीवत सबसांदित है आग सब ओन करता है जैसे ब क्मलीन को स्कूल जा रहा होता है दे बहुत पसंद है भाई को ते उसके बाद ऑब्जर्वेंट चीजों को अब्जर करता है जैसे जब इसकूल जा रहा होता है देखता है बहुत बुलेटिन बोड के आगे भी लगी है इसकूल के आगे पहुच जाता है तो देखता है कि भाई सब आज इतना सन्ना डग्यू है इसके बाद और अच्छा थिंकर भी है एक इंपॉर्टेंट पॉइंट एक्जाम के लिए पीजन्स वाला की लास्ट फ्रेंच चब क्लास थी तो जो फ्रेंच है वो पीजन्स को देखता है और सोचता है कि क्या अब यह जो जर्मन के लोग हैं यह पीजन्स को भी कू करवा हैं कई हमारी कुल्ट्रल आइडेंटिटी तक को भी यह न मिटा दे हैना तो यह उनको डर लग रहा था तो यह अपने पास पहला चैप्टर उमीद है आपको समझ में आ गया होगा अगर इस से रिलेटेट कोई भी डाउट सथा बिल्कुल कॉमेंट बॉक्स में मुझे बत बॉक्षा जाए उनको एडुकेट किया जाए और यहां पर जब तो पार्ट्स में इस चैप्टर को लिखा है पहला जो पार्ट है वह तो अपना है आपाउट वह सम्टामस आपर उपी है जो की है कार्बेज जो घृ घटा गरते हैं रैग पिकर्स का इसेकंड चैप्टर ह तो दोनों chapters के अंदर अलग-अलग themes को उठाए जाता है पहले बाद child labor को तो दोनों में उठाए जाता है देन उसके बाद जो Bengal वाला है उसके अंदर यह भी बताया जाता है कि कैसे जब laws को बहुत जदा enforce किया जाता है बहुत जदा strictly implement किया जाता है तो कहीने कहीं वहाँ पर exploitation का खत्रा उबर जाता है और जो bureaucrats है middleman से साहुकार से यह लोग एक vicious circle perform कर लेते हैं जिससे जो गरीब लोग हमेंशा poverty में ही रहते हैं इसके बाद दो पार्ट में divided हैं पहला है सम्टाइम्स अफाइंड रूपीन गार्विज जिसमें में रेक पिकर जो थे वो ढाका से 1971 में सीमा पूरी अलाके में आये थे और उनको वहां से इसलिए आना पड़ा है क्योंकि वहां पर तूफान आ गया था जन साहिब रेक पिकर है जो quindi RE Troy सर्च करता है और इस गारंबे में गोल्ड को देखना चाहता है अब यहांपर गोल्ड कमतलबия Ondas तो बाईसा मजड़ा ही आ जाता है यह चिल्रन के पास इपने ज़िए चिर्ण के पास इतनी ज़ादा मींश नहीं है कि यह अपने सपनों को पूरा कर सकें उनके पास बेसिक चीजे जैसे जूते वगरा भी नहीं है और यहां पर फिर राइटर बोलती है कि हो सकता है क्या जूते ना भेंड़न एक ट्रेडिशन हो ताकि यह लोग गरीब दिख सकें तरह उसके बाद जो चिल्डरन है ते आर ट् बेंगल मेकर्स की फैमिली करीब 20,000 बच्चे इस बेंगल मेकिंग वाली इंडस्ट्री में लगे वे थे और इतनी ज्यादा पूर कंडिशन्स में लोग काम करते थे कि कई बार तो बेंगल मेकिंग के डस्ट से इनकी आई साइड भी घराब हो जाती थी मुकेश के हैं वो जब साहिब जब हमारी अनीज जंग से मिलती है तो वो बोलती है कि यार यह तो हमारा कर्म है यह हमारा फैट है और यह हमारी डेस्टी नहीं है जो भगवान के द्वारा दिया गए हमें उक्यूपेशन है उसको कैसे हम नकार दे हैं कुछ और हम ट्राय करें तो इस ब्रवान क करेंगे तो यह जो साहुकार है प्लिक्स और वुलिज करेंगे नहीं होने तेंगे और यह हम पर अत्याचार और जादा करेंगे जबकि इनकी गलती भी एगी कि यह लोग कोप्रीटी वना बना पाते हों मिल जूलकर है यह नहीं रहपाते हम दो अपनी वोई इस फसा लेते हैं तेन मुकेश एक अलग व्यक्ति है वो stand out करता है because वो बेंगल मेकिंग के जगह मोटर मेकानिक बनना चाहता है और अपना खुद का एक गराज वो खुलना चाहता है despite इन difficult circumstances के लिए मुकेश अपने dream about cars को सच करने की राह में निकल भी चुका है तो यहां पर से कई बार एक प्रशना आता है कि अनीस और साहिब में या फिर अपना जो साहिब आलम है और मुकेश में इन में के difference है तो आप यही बोलेगे कि साहिब आलम दोनों पहली बात तो एक ही जैसे conditions में रहते थे लेकिन जो साहिब हो सब्मिट कर लेता है जबकि मुकेश है वह determined है वह सब्मिट नहीं करता है तो यह आपको बताना है अच्छा आप आपसे एक quiz है पहले वाला chapter हमने पढ़ लिया है आप मुझे जल्दी से comment box में बताईए कि पहले वाले chapter के author कौन है तो इस तरह से मैं आपसे आपको बताना है comment box आपके लिए खुला है आप मुझे बता सकते हैं और देखते हैं सबसे पहले कौन बताता है character sketch के पर हम theme देखते हैं तो यहां पर pitable conditions of poor children को बताए गया है और बताए गया है कि कैसे यार यह poor social economic condition में रहते हैं जो कि इनके यहां पर आसपस prevail करती है character sketch को अगर हम देखें तो यहां पर साहे बे आलम slum में रहता है ठाका से आया है barefooted वो रहता है ragpicker है poor है illiterate है लेकि optimistic है positive रहता है जबकि Mukesh जो बेंगल maker है एक different path वो follow करता है courageous है तो उसके बाद dream है उसका motor mechanic बनना and determined or thinker है then theme का एक और पाट अकर हम देखे तो यह जो चिलन है बहुत ही दैनिये condition में अपनी life को वितीद करते हैं और यहां पर theme में एक बात यह भी बताई गई है कि हमें child की जो labor है यह जो child का exploitation होता है उसको हमें खतम करना है कई बार यह प्रशन भी पूछ लिया जाता है क्या यह जो lost spring है यह title सही है क्या तो बिलकुल हम बोल सकते हैं क्या जो spring का महिना रहता है यहना वो क्या रहता है सबसे best season रहता है जब ना जादा गर्मी ना धूप ना बारिश ना ठंड कुछ भी ने रहती एकदम मस्त घूमने आला महसम रहता है तो इसी प्रकार से रहे एक व्यक्ति की जिंदेकी में बचपन जोसका रहता है सबसे खुशनुमा महसम रहता है सबसे खुशनुमा पल रहता है अगर कोई इसी को exploit करेगा तो यार भाई साब उस व्यक्ति का तो बचपन खो जाएगा तो इसलिए lost spring आपर नाम रख रखा ह आप सभी ने बहुत ही करेक्ली आपर आंसर दिया है ऐलफॉन सो डाउड़ी डेंपर इसका अंसर है रेखाना सबसे पहले अंसर दिया बहुत बढ़िया बढ़ते हम आगे और अगला चेप्टर है डीप वाटर तो डीप वाटर को विलियम डगलस नाम की वक्ति ने लिखा को मिलेगा रास्ता आपने सुने ही होगा इसको कई बार कि जा चाह वाहरा तेन उसके बाद इस स्टोरी को अगर हम देखे तो ऑथर एपनी जर्णी को शेयर करता है कि यह उसको फियर ऑफ वाटर था और जब वो 10 या 11 साल का था तब से वो फियर आ गया था तेन उसके पूल में स्विविंग सी कुंगा और यह जो याकेमा और से तो अटलीस सफ ही था क्योंकि याके रामा ना तो रिवर है कित्ती गहरी हो सकती है पूल की एक टैप्थ रहती है लेकिन एक दिन क्या होता है कि वाइम से पूल में हो जाता है बड़ा सब वुली वाहता है उसको को धक्का दे देता है और भाई साब मरते मरते हो बचता है एकदम थ्रॉमेटिक एकस्पीडेंस उसके साथ हो जाता है हलाएक उसको बचा लिया जाता है लेकिन अंदर से बिल्कुल एमोशनली हो शेक हो जाता है हाइड्रोफोबिया मतलब फिर ओव वाटर्स का डेवलप हो करता है फिर भी यार वह अपनी विल को कमजोर नहीं होने देता है और वह वापिस से एक स्विमिंग इंस्ट्रक्टर को हायर करता है स्टेप बाई स्टेप प्रोसेस से स्विमिंग सीखता है तीन मंद की प्रक्टिस करता है और एक परफेक्ट सिमर वह बन जाता है तेन उस के बाद भाई साब पूरा fear of waters का हड जाता है और फिर वो प्रेसिडेंट लेकिन फिर ने यहां पर हना उसके confidence को भी शुरू में अफ्रेट कर दिया था वह बहुत जदा शाय और बन गया था इसकेड बींग टेस्टेड बाई देश्मेंट और कई बार उसके जो क्लासमेंट वह भी इसको टीज करते थे यह चड़ाते थे लेकिन भाई साब सब्सक्राइब करता है और अपने डेडिकेशन मोटिवेशन से स्विमिंग पर मास्टरी आसिल कर लेता है फिर को कौन कर करता है और उसको यह रियलाइस होता है कि भाई साब फिर सिर्फ दिमाग में रहता है अगर आम उसको कारी करने में लग जाए तो उसके बाद तो भा सब्सक्राइब करता है और यहां पर यहीं बताएं गया से अपने चीज़ों से किसी बीविक्ति को चेंज कर सकते हैं तो यह स्टोरी स्विडिश माइन्स के आसपा सेट की गई है जहां पर एक रेट्रेप सेलर है वह स्ट्रगल करता है अपनी डेली लिविंग बिताने के में परते हैं और तो उसको करने से काम नहीं बनता तो चोटी-मोटी-चोडी चकारी भी घरने पर भीइख भी भी मागना पड़ता है तैं जो यह सट्रप सेलर है वह पूरे वर्ल्ड को एक तम पैसिमिस्टिक लिना नेगेटिव तरीके सब देखता है और उसको कंपेर करत ग्रस आ हो गई ती तो एक कोटेट चे पास में वो आता है और वहाँ पर से एक ओल्ड क्रॉफ्टर निगलता है और वो स बहुत तो ढई जाता ए कि आई आप बहुत रात हो गईये रात को हरने पर पर ़ोग यह उने पर रुफ जाईए यह मान जाता है रेट्रफ सेलर की जीव लब लबा जाती है और वो उन पैसों को चुराने निगल जाता है और जैसे वो पैसों को चुराता है कांच फोड के तो उसको डर बेढ़ जाता है कि भाई साव अगर मैं रोड पे चला तो कोई पकड लेगा तो चुपचाप जंगल की तरफ निकल जाता हूं लेकिन जैसे वो जंगल की तरफ जाता है तो खो जाता है और ठका हारा एकदम गिरनी वाला होता है उसको एक आईरहन मिल के आवा जाती है पटाक से उसके तरफ जाता है वहाँ पर शेल्टर लेता है इत्ते में iron mil का व्हाड़ी का जाता है और उसको लगता है कि भाई साब यह तो मेरा पुराना साथी है चलो वही आ साथ में मिलकर Christmas मनाएंगे तो Christmas मनाने के लिए वह पहले तो मना करता है लेगिन फिर iron master की daughter आती है जिसका नाम है Edla वो उसको persuade कर लेती है फिर दोनों उसके घर में जाते हैं तीनों उसके घर पे जाते हैं आरन मस्टर के लेकिन वहाँ पर अच्छे से शुरूर में तो खातीदारी होती है पिर जैसे वो अगले दिन चर्च जाते है तो वहाँ पर उनको पता लगता है कि भाई साब यह तो iron master का दोस्त नहीं है यह कोई soldier नहीं है यह तो एक चोर है इस पर iron master बहुत जटा गुस्सा होते हैं वो पटाक से गर जाते हैं घर पर guard से पुछते हैं रहे guard साब कोई गया है क्या guard साब बोलते है कि हाँ भाई साब एक आदमी जो आप क्या रुका तो वो चला गया है अरे भाई साब किता धन ले गया वो ना सारा बहुत सारा ट्रक भरके माल तो नहीं ले गया तो इस पर guard बोलता है कि नहीं नहीं वो तो और उल्टा एडला मेडम के लिए गिफ्ट छोड़ गया है तो फिर गिफ्ट को खोला जाता है उसमें एक letter रहता है चूएदानी रहती है और वो 30 क्रोनर जो उसने चुराए थे वो रहते हैं उस letter में लिखता है कि मुझे माफ करना मैं चोर था लेकिन आपने मुझे इतना च्छे से treat किया है कि मेरे अंदर दया करूना ये सब जाग उठी और हम मैं चोरी चकारी सब कुछ एकदम छोड़ता हूँ तो इस प्रकार से एडला के काइडनेस कंपेशन और लव से एक व्यक्ति की पूरी जिंदकी बदल चुकी थी करेक्टर के देखने तो एडला पूछा जाता है एडला ओल्डेस डॉटर थी आरेन मास्टर की बहुत ज़दा प्रिटी नहीं थी लेकिन हाँ काइंड हार्टेट थी कंपेशनेट थी और स्मार्ट थी क्योंकि उसने शुरू में पहली नजर में पकड़ लिया था कि शायद यह चोर है तैन उसके बाद एक अच्छी होस थी एक अच्छी यूमन बिंग थी जबकि पैडलर जो अपना वेगा बॉर्ण मतलब आवारा थ था रच आर अपने इंकम को सप्लिमेंट करने के लिए चोरी चकारी भी करता करता था क्रॉफटर से पैसे चुराता है और फिर आवल फॉर ने मास्टर के घर में रहता है last news का जो पूरा ह्रदय है वह परिवर्तित हो जाता यह comment box आपके लिए कुल कुला है चलो आप में से आपने आंसर सही दिया है अनीज जंग सबसे पहले आंसर दिया है सिक्रेट टीचर ने बहुत ही बड़े है आप काम कर रहे हो आप इसी बात पर आप मुझे बता दीजेगा कि थर्ड चेप्टर डी वाटर को किसने लिखा है यह जो कॉमेंट्स है आप बिल्कुल कॉमेंट से इसकी थीम क्या है पहला तो अगर अच्छी लीडर्शिप रहेगी तो आप बहुत बड़े बड़े पडिवरतन कर सकते हैं गांदी जी के बारे में लिखा गया है कि वह काइंड एंड कमपेशनेट लीडर थे और उनके काइंडनेस के करण उन्होंने चंपारन के को चंपारन में 1916 याना हला की चंपारन जता है अगर 1917 में हुआ था लेकिन 16 से थोड़ी प्रोसेस स्टार्ड हो गई थी तेन एरेबल लेंड मतलब होता है जो ऐसी भूमी जो की उपजाओ हो तो एरेबल लेंड को ओन करते थे कौन अंग्रेज लोग उसको ओन करते थे ठीक के वाइस सब चल रहा था सिस्टम लेकिन जर्मनी ने सिंथेटिक डिवलप कर ली इंडी को अब जैसे अर्ट एफिशल इंडी को को डिवलप किया गया तो एकदम नैश्रल इंडीओ के डाम गिरे अप जैसे दाम गिरे तो अंग्रेजे उनने बोला नहीं चाइदा नहीं चाइदा हमें इंडिगो नहीं चाइदा है ना तो भाई साहब आप किसानों में खुशी की लहर दोर ठीक है रहे भाईया चलो वड़िया हम अपनी दूसरी पसल उखाएंगे लेकर अंगरे जोने बोला इसके लिए आपको मुआफजा देना पड़ेगा हमें आपको पैसे देने पड़ेंगे तो कुछ गरीब किसानों नहीं दे दीए पैसे जबक्कि जिन में थोड़ा सा था खेते केरे भास साब एक तो आप एग्डिमेंट भी हमसे कर वारहां हो पैसे भी हमसे ले रहöhों सव हमसे कर रहो यह तो गलत बात है तो राज कुमार शुकला नाम के एक विक्ती गानी जी के पास पूझ गया बापू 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 अब आप ही मुझे समालो आप ही चमपारण के किसानों का धन्य करो ना उनको धन्य करो तो फिर भाइस आप बापू आते हैं चमपारण में सत्यागरा करते हैं civil disobedience moment करते हैं starting में वो सारी lawyers को भी डाटते हैं कि भाई साथ तुम lawyer भारत के हो या फिर उदर वालों के हो इनकी आप मदद करो क्यों आप इनसे बड़ी बड़ी fees charge करते हो तो इस पर lawyer भी बोलते कि नई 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 अब हम इनसे जादा फिस चार्ज नहीं करेंगे गांधी जी लड़ाई लड़ते हैं और लास्ट में चंपार इनके लड़ाई गांधी जीत जाते हैं और गांधी जी इस इनिशल में तो बोलते हैं कि हमें 50% जो भी refund हो चाहिए तो इस पर अंग्रेज बोलते कि बापू हमने थोड़ा खर्च कर लिया है पचास तो नहीं दे पाएंगे 25 ले लो तो गांधी जी बोलते ले भाई साथ 25 दे दे क्योंकि गांधी जी का में मकसद पैसे लेना या पैसे कमाना नहीं था गांधी जी का में मकसद था अंग्रेजो को जुकाना जो गांधी जी ने कर दिया था फिर गांधी जी ने देखा कि बैसाब सिर्फ इससे काम चलेगा नहीं यहाँ पर social upliftment करना पड़ेगा तो गांधी जी ने education health hygiene इन सभी पर विकाप किया और वहाँ के लोगों को self-reliance का part पड़ाया इसके बाद characters के राजकुमार शुकला का यहाँ पर पूछा जाता है तो राजकुमार शुकला एक poor share cropper थे victim थे क्योंकि अंग्रे जो ने इन पर भी अत्यचार किया था adamant थे मतलब बहुत ज़्यादा जनके अंदर द्रड संकल्प था persistent determined थे यान और डरते नहीं थे challenges से strong opinion रखते थे जन उसके बाद गांदी जी का assistant लेते हैं British landlord से fight करने के लिए and गांदी जी की side में रहते हैं बिलकुल last तक और गांदी जी की मदद करते हैं तो यह थे हमारे राजकुमार शुक्राब जल्दी से आप comment box में मुझे बताईएगा कि यहाँ पर जो अपना fourth chapter है red trap वो किस ने लिखा है ठीक है तो यह आप मुझे बताना William Douglas पिछले वाले के right answer था और Queen of Hills ने सबसे पहले उसको लिखा था बहुत ही बढ़िया एक ने लिख दिया विलियम फगलस नहीं था डगलस था चालो बाइसा प्रियम ने एक्दम सही आंसर किया है और सेलेमा लेगल लॉफ ने लिखा है तो सेलेमा लेगल लॉफ ने क्या लिखा है तो हमें एक insight दी जाती कि कैसे different लोग काम करते हैं एक जगे भले ही उनके अंदर casual dislike हो एक दूसरे के लिए कि जब वह last में जब एक संगटन के लिए काम करते हैं तो फिर पूरी ताकत वहां पर लगा देते हैं यह जो chapter 10 की starting होती अशोक मितरन से जो की Gemini studio के बारे में बात करते हैं जहाँ पर pancake नाम की company उसका make-up बहुत ज़दा use किया जाता था और बिल्कुल truck भर-बर के यह make-up को मंगाय जाता था एक्टर्स को भी कई बार challenges face करने बढ़ते हैं क्योंकि इतना ज़दा make-up जब उनके पानी पिर जाता है एक office boy subu की आपर बात की गई है जो कि भाई-साब वो भी आया तो actor बन नहीं था लेकिन भाई-साब यह जो subu है यह तो basically क्या होता है author के पास आता है बार-बार complaint ले लेके और author suspect करते हैं कि भाई-साब subu का जो brahmin background है वो इसको advantage देता है नहीं वो office boy है वो complain लेके आता था subu की ठीक है sorry थोड़ा सा confusion उन्हों कहता office boy जो था वो बार-बार subu की complain complain लेके आता था अशोक मितरन के पास में और यह जो subu था यह तो भाई-साब कटम अंगलम subu इसका नाम था और बहुत ही resourceful, loyal और कमाल का वेक्ती था जिसको सभी लोग प्यार करते थे था वो अशोक मितरन के लेवल कई लेकिन भाई-साब जो उसके अंदर का talent था उसके चलते वो जैमिनी स्टूडियो में second number का आदमी बन गया था ना पहला number का आदमी तो जैमिनी स्टूडियो का boss था और second number पर यह था versatile था सारे गाम कर लेता था तेन एक बार क्या होता ह है moral rearmament army जो की एक foreign theater का group था वो आता है perform करते हैं भाई-साब क्या गजब के costumes और sets इनके रहते हैं एक और guest आते है Stephen Spender जो की visit करते जैमिनी स्टूडियो को लेकिन भाई-साब उस time पर उनको कोई नहीं जानता था फिर बाद में शोक मतरन को बता लगता है कि अरे भाई- पोस करने भी आते हैं यह moral rearmament वाले है ना जो कि यहां पर क्या promote करते हैं भाई-साब democracy लाओ लोग तंत्र लाओ इंडिविज्वलिजम रहे है ना सब की आवाज को सुना जाए तो इन सारी चीजों पर focus किया जाता है then character's cage में caught among them सुबू का ही आता है तो highly ranked था highly respected था number 2 था सुबू को एकदम lovable और selfless portrait किया गया अशोक मितरन के दवारा ठीक है boss का नाम किया है तो boss का नाम तो शायद यह mention नहीं है chapter में तो अपने को इसको आद नहीं रखना है अब आप मुझे बता सकते हैं कि chapter 5 के कौन है author comment में comment box में आप पिलकुल comment कर सकते हो चले वाइसा बहु इसके इसके अंदर छपा था था थीम किया इसकी तो यहां पर focus किया जाता है कि यार कैसे जो interview है बहुत ही कमाल का invention है और इससे celebrity के वेरियस यहां पर aspects भार निकल के आते हैं हाला कि celebrity's case पर various views थे ना कुछ case positive view थे कुछ case के negative view थे तो Christopher discuss करते हैं various challenges क्या या advantages क्या होते इंटर लोग तो interview को as a source of truth मानते हैं and एक वे मानते हैं to answer the public question and public individually तो जा नहीं पाईगे उनसे पना question पूछने तो interview के मादिम संसे पूछे जा सकते हैं जबकि कुछ लोग सोचते हैं यह तो हमारी life के अंदर एक intrusion है यह तो एक दखल अंदाजी है हमारी जीवन में जैसे writer S. Paul जो वह describe करते हैं being interview is a disturbing and diminishing but acknowledge करते हैं कि interview is a serviceable medium of communication है ना कि भाइसे भी disrupt तो करता है लेकिन एक अच्छा medium of communication भी है second part में mention किया जाता है Umberto Eco के दवारा और यहां पर जो Umberto Eco है इनका interview लेगा जाता है Mukundh Padmanabhan के दवारा जो कि The Hindu के अंदर generalist होते हैं तो Umberto Eco एक और नेम आफ रोज नाम की novel के और बहुत सारे इन्होंने अपने novels वगर ऐसा परप्लिश किया है यह खुद भी एक कई university में professor रहते हैं तो Eco बोलते हैं कि वह साब इनसे जब पूछा जाता है क्या इतने सारे काम कैसे कर ले तो Eco साब तो Eco साब बोलते हैं कि रहे यार जैसे universe के अंदर empty spaces रहती है ना जिनको इस interstices बोलते हैं कि जो empty spaces हैं हमारे जीवन में भी रहती है और अगर हम इसका positively इस्तेमाल करें तो हम इन empty spaces को भरके वो काम कर सकते हैं जो हमारी hobby है फिर इन से पूछा जाता है क्यार आपको एक novelist बुलाएं या फिर एक teacher बुलाएं एक academician बुलाएं त जाता है कि छे दिन तो मैं अपना जो में काम हो करता हूं तो आप मुझे as an academician ही बुलाएं तो यहां पर इसका character sketch में अंबर टो इको को कही पूछा जाता है तो उसको लिखना पसंद है और academician की तरह उनको जाना जाए तो बहुत अच्छा लगता है देन उसके बाद वह अ जाता अपने पास chapter 5 ते इंडी को बहुत ही बढ़िया बढ़ते हैं फिर हम आगे last chapter going places और going places के author A.R. Barton और modern writer है याना जो कि यहां पर problems teenagers और adolescence वाले बच्चों को face करनी पड़ती है उसके बारे में बताते हैं यहां पर इसकी theme क्या है तो Barton explore करते हैं कि जो adolescence है यहां इस stage में बच्चे क्या करते हैं fantasize करते हैं और hero worshiping करते हैं यहां जैसे Sophie वह क्या करती है Danny कैसी नाम के ग्वि और यहां पर बताये गया है कि इस तरह से नहीं करना चाहिए को सारे चीच के limit होती है author convey करता है that building castles in the air हवा में महल बनाना एक अच्छी बात नहीं है की points को अगर हम देखें तो यहां पर story में teenage girl Sophie की बात की गई है जो की daydream करती है और वह चाहती है कि वह बड़ी ओकर एक actress भी बन जाए fashion designer भी बन जाए जबकि उसकी जो friend रहती है जैंसी बहुत जदा practical रहती है और बोलती है कि बड़े हो कि हमें biscuit factory में काम करना है जहां पर अब हम internship कर रहे है तो Sophie एकदम जैंसी Sophie को grounded रखने का भी काम करती है Sophie के दो बाही थे जिसमेंसे बड़ा बाही थे जी नहीं लगता था कि भी या क्यों आप इतना सालें रहता हो अपनी fantasy में मुझे भी शामिल करो तो उसके बाद Sophie fantasize करती है about the Irish football player Danny Casey जो की बहुत ही बड़ा star football player होता है तो Sophie उसके साथ fantasies बना लेती है कि रहे भाई यह तो मेरा boyfriend है और यह तो बार-बार मुझसे मिलने आता है 10 जी ओफ जो कि एक बहुत ही sensible विक्ती रहता है Sophie का बड़ा भाई यहना उसको पहली बात तो believe नहीं होता लेकिन फिर वह सुन लेता है इसकी ऐसी बातें को Sophie deeply immersed हो जाती है और अन्मंगणत कहानिया बनाती है यहना एक बार मैच होता है पुरा परिवार देखने जाता है उस जाए में पूछा जाता है बैसाब करेक्टर इसके दोनों का Sophie और जैंजी का तो Sophie एक टीनेजर है अपनी फैंटेसी में रहती है एंबिशियस है बुटिक ओपन करना चाहती है और एक एक्ट्रेस फेशन डिजाइनर बनना चाहती है जबकि जैंजी एकदम प्रेक्टिकल है सेंसिबल है और वो Sophie को इस तरह के मन गरंद वर्ड से बार बार कीच कीच के पीछे भी लाती है करें बहन बन विसकिट वेक्ट्रे में काम करते है तेन उसकी एक आदत थी कि वो सीक्रेट नहीं रख पाती थी नो बता देती थी सबको और Sophie की तो वो अपोजेट थी तो इस हमने आठ के आठ चैप्टर जो फ्लेमिंगो के प्रोज वाले थे उनको कवर किया है याना उमीद है आपको यह अच्छे लगे होंगे कोई आपके डाउट सो तुसको आप कॉमें बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं अगर आपको डीटेल में वाले चैप्टर पढ़ना है तो ब्रह्मा सीरीज अल्रेडी लाइव है चैनल पर जहापर हमने डीटेल में हर एक चैप्टर को डिसकस किया है और इसके साथ साथ बहुत ही कमाल नमाल कोश्चन को भी सॉल किये हैं जिसमें एक्सपेक्टेड कोश्चन सेंपल वेपर कोश्चन सब कुछ सॉल है और फ्री में उसके भी one-page notes सारे तयार है और poems वाले के तयार हो चुके उसके भी हमें इस तरह से discuss कर लेंगे पोएम के कुछ टिप्स बता दो तो पोएम स्यार कल वन शॉट में अपलोड किया था कल शायद क्या आज ही सुब अपलोड किया था तो उसको जरूर से देखना बहुत कमाल का वीडियो है और मतलब मैंने आज तक सबस्यादा वीडियो में मेहनत अगर करिए तो वह ही है त एक बार देख लेना उसको बहुत मेहनत से बनाए गया वह वीडियो है और अपने चैनल पर आपको मिल जाएगा तेन बहुत का नाम वायवाम एक्स्टरनल ने पूछा था तो देखो यार अगर बाय चांस इस तरह से फैक्ट्वल कोशन पूछे जाते ना तो आप मना कर सक पूलाइटली कि सर मैंने चैप्टर पढ़ा था अच्छे से लेकिन हो सकता है मुझसे नाम मिस हो गया हो सौरी मैं घर जाके उसको जरूर से देख लोगा तो इससे आपके माक्स नहीं करते हैं तो रीडिंग इसकिल्स अच्छी कैसे करें तो रीडिंग का में एक वीडियो खेंदर मिल जाएंगे आपको एक्स्ट्रेक बेस कोश्चन का सबसे बड़ा फायदा यही के आंसर आपको एक्स्ट्रेक में अल्रेडी दे रखें थोड़ा सा दिमाग लगा कि बस उनको दूड़ना है तो इसलिए थोड़ा सा और अटेंटिव रहें तो आपको मिल जाएं आपके पैसे स्वाल बहुत आसानी से पोईटिक डिवाइसे यार कल जो में वीडियो डाली थी वन शॉट की उसमें आपको मिल जाएगा तो वहां से आप देख लीजिए का राइटिंग सेक्शन कला जाएगा याना कल उसका वीडियो 100% आई जाएगा और कोई अगर आपक आप कॉमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं आपके सभी डाउट को क्लियर करेंगे बाई सबम एंड राइटिंग डियली मैटर्स तो यार दे कुछ लेजिबल राइटिंग रहनी चाहिए ऐसी राइटिंग जो समझ में आ जाए पढ़ ले आराम से आप बहुत ही जादा सु तो यार पोएम में ही पूछी जाती है टोन वाले कोशन और वह मैंने अल्मूस कल डिसकस किये हैं तो कल वाला वीडियो देख लेने एक बार आपका हो जाए का काम डर उसके बाद एक्जाइम में टाइम कैसे मैंज करें तो यह इंगलिश का तो मैं आपको बताये था कि जाते हैं याद रहता है खड़ा खड़ा लिख देते हो फिर राइटिंग सेक्शन को स्टार्ट किया जाए क्योंकि इसके फॉर्मेट से याद रहते हैं तो बहुत आसान हो जाता है और लास्में जिन पैसज किया जाए शब्द की जो शीमा है या वर्ड लिमिट है उस पर पुरा फोकस किया जाए 20-30 शब्द या 30-40 शब्द जांपर लिखने हो ते लिखो 100 शब्द वाले हैं बड़े बाले में 100 शब्द के आसपस लिखो तो हो जाएगा देन इसके बाद साहित यहां पर आये हैं क्या बुलने में बिग फैन भाईया प्लीज टेक मैं ने इसके बाद अपने पास रोड साइस 10 कोश्चन में प्रॉब्लम है तो आप एक बार वीडियो देख लेना शायद उसके बाद वह प्रॉब्लम आपके सॉल्व हो जाए या ना सारे वीडियो अपने चैनल पर फ्री है तो आप देख सकते हो इसको एजुकार्ट पेपर इस वेरी ह बॉड्वा शोत प्री हो रहा है क्या बॉर्ड भी इतना टफ आता है कर लें बहुंड बहुत सेंपल पीपर आता है बॉड का एक्चुल संपल पेपर जो सीवेस ने डाल रहा है उससे वी सिंपल आता है तो उसकी टैंशन मतलो कौन सा सेक्षिन अटेंड करना सबसे पहले ह कर सकते हो आप important question flamingo के करवा देंगे भाई साब लेन उसके बाद आप हमार लिए इतना कर रहे हो thank you so much यह अच्छा लगा कि आप भी appreciate कर रहे हो तो लास्टे कौन सा वीडियो होगा तो लास्टे वीडियो होगा कि कैसे शांत रहे है ना कैसे न पड़े ठीक है क्योंकि तो इसलिए बहुत ज़्यादा उस time पर वह नहीं करना है अपने को और बिल्कुल जो चीजे पड़ी है थोड़ा बहुत करना है चिल रहना है रिलेक्स रहना है काम रहना है सोना है नीन लेनी है अच्छी नीन लेऊगे तो अगली दिन tension कम रहेगी ठीक है तो इस सारी चले ही जाओ क्योंकि जितनी चीजें आपको याद रहेगी उतना ही आपको आसन रहेगा वह पर उतना ही टाइम बचेगा ठीक है तैन उसके बाद अभी इंग्लिश पड़ना स्टार्ट किया कोई दिक्कत नहीं कोई देर नहीं हुई है अराम से आप अभी भी cover कर सकते हो one चैनल पर उनको आप देख लीचेगा ठीक है तो उमीद करता हूं मैं आपके लगबख सारी चीजों को यहां पर cover करने में सक्षम रहा हूंगा वन पे शॉर्ट नोट इना फेक बोर्ड के लिए तो देखो यार वन पे शॉर्ट नोट आपके लास्ट मोमेंट पर आपको च चीजे पता लग जाएगे ना को वन शॉर्ट में तो यह जो वन पेज नोट से इनकी भी सीमा है ना इसमें हम सिर्फ जो most important चीजे उनको cover कर पाए लेकिन आसपास की चीजे भी थोड़ी पता रहेगे तो सही रहेगा और वह भी बहुत कम टैम में ने cover करी अपने चैनल पर तो सको भी देख लेना एक बार थैंक यू फर ब्रह्मा सिरीज तो थैंक यू आशु भाई फॉर अप्रिशियेशन दैन उसके बाद आयान के बोल रहे सर इंपोर्टेंट चेप्टर कौन कोंस है तो यार देखो cbsc में तो सारी चेप्टर इंपोर्टेंस है क्योंगे हम से जो वन चॉट वीडियो है पोएम का मतलब में को लगता है इंटरनेट पर सबसे चोटा वीडियो वही होगा वन चॉट का पोएम का जिसमें लाइन बाइन एक्स्प्लेनेशन की गई है बैसा पोएम की है अब अगर एक ऐसा भी हो सकता है कि बसा नाम पढ़ दिये तो तो चोटा बनी जाएगा वन शॉट का लेकिना जिसने लाइन बाइन एक्स्प्लेनेशन भी कर रहे हो वह तो मुझे लगता है वन शॉट सबसे चोटा मेरा वीडियो है याना क्योंकि नो बिल्कुल आल तुपालतों की बाद सीधा पढ़ाई की बात की इसमें पोएम का देख करा या फिर डिक्विस्ट तो क्या अगर आप चाहेंगे तो आप के लिए मैं विस्टास का भी वन शॉट लिया हूंगा ना तो जैसे आज हमने कवर किया अल्मोस्त आदे गंटे में फ्लेमिंग विस्टास को भी कवर कर लेंगे हैं फन पेज नोट्स यह जो आज हमने डि कर सकते हो एक दम फ्री में सब आपके लिए विलेबल हैं ठीक है बच्चा बाड़ी सो एंसे आटी के कोश्चन सब कुछ डिसकस्ट है अपनी ब्रह्मा सीरीज में वन स्टॉप सल्यूशन है उसके आगे कुछ नहीं करना है तो बस आप वह भी देख लोगो तो आपका काम और मैंने करवा रखा है तो बहुत अच्छे से रिसर्च करके चीज़े मनाई गई है तो बस आप तो उसको कंजूम करें यहना मिठाई आपके मूह तक आ गई है बस आपको खाना है अब खुद पूरा जीरो से मिठाई बनाने के लिए नहीं बैठना है यहना उससे टाइम लेने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं कल आप से यहना कल शायद से में थोड़ा सा लाइव स्ट्रीम जल्दी करूंगा तो एक बार आप यह चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम पर जॉइन रहना ताकि आपको अपडेट्स मिल जाए लेटेस जो झाल झाल झाल